नमस्कार आप सबका एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है इस टो तक पर मैं यानी प्रतीक भट जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था आर्थिक राशी फल साल 2020 का हमने खतम किया अब नौकरी का राशी फल क्या रहेगा नौकरी वालों का हाल साल 2020 में इस से लिए के मीन तक का हाल जानेंगे उसी के साथ साथ नौकरी वेवसाई की क्या इस्थती रहेगी वो बताएंगे ग्रहों की क्या इस्थती रहेगी वो बताएंगे और देंगे ऐसा चुक पाए क्योंकि साल 2020 में आपको सुखी रखेगा लेकिन सबसे पहले आप समझ लिए साल 2020 कैसे इंपेक विर्षब राशियों मिथुन राशी में सितंबर तक रहेंगे मिथुन फिर विर्षब राशी में शनीदेव माराज रहेंगे मकर राशी में और 11 मई से सितंबर तक रहेंगे वक्री इस्थिती में साल के सुरुवात में द्योग्रू वह्षपती अपनी राशी धनु राशी में रहेंगे और 30 मार से आगे की एक राशी में जाके मकर राशी में चले जाएंगे नीच की स्थिती में लेकिन नीच बंग बनेगा कोई समस्या ने अब बात करें ओवर और इस साल के लगने के देखिए खास तोर से इस्थाई लगन बहुत जरूरी होती है नौकरी वरसाइगे तो कन्या लगन का उदय हो रहा है और यहां पर जो चंद्रवा है खुद छटे घर में रहेंगे जो की नौकरी का घर है निश्चित तोर पर नौ साल निश्चित तोर पर उपलबदी भरा रहेगा अब चर्चा कर लेते हैं मेश से लेके मीन वाली राशियोंगी सबसे पहले मेश राशी का हाँ साल 2020 निश्चित तोर पर फल डायक रहता हुआ दिख रहा है नौकरी से संबंदित कोई समस्या की खतम होती दिख रही है को स समस्या की खतम हो जाएंगी नए साल पर आपके जुक का मेहनत है उसका फल आपको मिलता हुआ दिखेगा उसी के साथ साथ आफिस में बॉस आप पर महरबान रहेंगे और खास तोर से सत्रुबग्च हावी नहीं हो पाएगा उच अथकारियों से बैतर संबंद पूरे साल बने रहते हुए दिख रहा है खास तोर से उच पत पर बैठाओ को व्यक्ति आपको लापतिता दिख रहा है प्रमोशन के योग बनते दिख रहा है अगर नई नौकरी की तलाश है तो निश्चत तोर पर वो तलाश फरवरी से लेके जून महीने के बीच खतम होती दिख र लगाना चाहिए माथे या कंग पर लगाएं तो और बैठर है अब बात कर लेते हैं व्रशब राशी वालों के लिए साल कैसा रहेगा नौकरी वैवसाय के लिहास से तो साल एवरेज रहता हुआ दिख रहा है मिस्चित रहेगा ऐसा नहीं है किससे लाप नहीं मिलेगा ला पर इस्तिति बैठर हो ओफिस में थोड़ी बहुत पॉलिटिकल इस्तितियां क्रियेट होंगी जिस वज़े से आपको मन थोड़ा सा अप्रसन रहेगा थोड़ा सा ध्यान भीजेगा प्रांसफर को योग बन रहे है कोई नई जगह जा सकते हैं जिससे हो सकता आपको थोड के लिए बहुत प्रबल योग नहीं है तो आप जहां पे हैं वहां पर बनाए रहें अपने आपको और वो पाए तो विदोर्शों में अगर नौकरी करना चाहते हैं तो उसके लिए समय अच्छा है वीजा मिलने के संकेत भी दिख रहे हैं महा उपाए जो पूरे साल आपक रखना है मिद्वराषी वालो नौकरी के लिहाज से साल more than average रहने वाला है इस साथ आपको कुछ परेशाणी हो सकती है जत्रूपकत परेशान कर सकते हैं आपके गंभीर कार अगर है तो लटक सकते हैं कुछ बड़े काम भी लटक सकते हैं किसी प्रकार से बादिवास से तो इस्तितियां और बिगड जाएंगी आठवे घर में खास्तोर से शनी की इस्तिति दिख रही है मैंनत और प्रयास बहुत करने के बाद भी असानी सफलता नहीं मिलेगी इस साल ऑफिस में आपको सायोग कम मिलेगा सत्रूपक छावी रहेगा प्रमोशन के लिए इंतिजार करना पर सकता है जुनवरी में उम्मीद कर रहे तो जुलाई में मिलेगा जुलाई में उम्मीद कर रहे तो साल के आखरी में मिलेगा टांसफर की भी संभावनाय बनती दिख रही है कोई ऐसी जगे टांसफर कर हो सकता है जहां पर आप बहुत ही ज्यादा खुश ना हो ले यहां बहतर रहेंगी, more than average रहेंगी, office में आपको confident रहना है बस क्योंकि कुछ confidence की कमी स्थाल रहती हुई दिख रही है, खास्त और से अनावस्यक तनाओ नहीं लेना है, अनावस्यक खर्चों पर भी कंट्रोल रखना है, अपने काम करने वाले सहे पार्टियों के साथ, उच् इंक्रीमेंट के हिसाब से average साल है, कुछ बहुत ज़्यदा उम्मीद मत करिएगा, अपेक्षान रूप सफलता मिलती दिख रही है, लेकिन promotion की संभावना है second half महीं है, transfer आधी के योग नहीं है, खास्त और से नौकरी में स्थाइट तो बना रहेगा, जीवन पहतरी से आग स्विंग राशी की बात करें, तो खास्त तोर से ये साल 2019 के competitively बहुत बैतर रहने वाला है, नौकरी वेज़साई के लिहास से, 2020 अच्छा रहेगा, उपलप्ती भरा रहेगा, पाचुए घर में ब्रहस्पती की स्थिती, छटे घर में शरी माहराज की सिगनिश्चित और प परहल तक promotion हो सकता है, महतपूर पद मिल सकते हैं, महतपूर ओधा आपको मिल सकता है, काम हो जाने की वज़े से अच्छे प्रोजेक्ट आपके complete हो जाने की वज़े से office में सम्मान मिलेगा, पुरुसकार की संभावना है, कुछ अधकारियों से सम्मान बेतर रहेंगे, office का म महल आपके अनकूल रहेगा, पूरी तरह से सायोग हरतरा का मिलता दिख रहा है, office में अगर खास तोर से कुछ नया काम तलास रहे हैं, कोई नया administrative post तलास रहे हैं, तो असानी से मिलेगी, बाहर नौकरी की भी संभावनाय बनती दिख रही हैं इस साल, increment और रेतन रद्धी क नयाराशी वालो, खास तोर से साल उफलबदी बरा बनता दिख रहा है, नौकरी वर्साएं में जो परेशानी थी, वो खतम हो जाएंगी मार्च तक, खास तोर से आपके टार्गेट्स पूरे हो जाएंगे और लाइफ में बैतर करेंगे, आपको कार में असानी सफलता मिल आपके अधकारियों के साथ थोड़ी खटपट रह सकती है, तो उस पर फोकस करिएगा, नए साल में प्रमोशन मार्च महिने तक मिलने की संभावना है, मान संभान में रज्जी होती दिख रही है, नए साल में खास तोर पर कुछ हद तक सत्रू परेशान कर सकते हैं, तो उ नहीं तो शुक्रवार के दिन कर लीजे, तोला राशी वालो, साल ओवराल ठीक दिख रहा है, कहीं कोई बड़ी समस्या नहीं रहेगी, नौकरी विरसाय के लिहाज से साल अच्छा जाता दिख रहा है, तीसरे और चौते घर की इस्तिती खास तोर से लापकारी इस्तिती है अकास्मिक ट्रांसफर भी हो सकते हैं, ट्रांसफर के योग भी बन रहे हैं, नौकरी वालों को थोड़ा सा शुरुआत में परिशानी आ सकती हैं, लेकिन मार्च मेने गवाद चीजे बैतर होगी, कोई भी जोकिप भराकार ना करें, कोई भी रिस्की काम ना करें, नहीं त पर लाब मिलेगा, ओफिस की राजनीती से अगर आप परिशान हैं, तो मेडिटेशन का सहरा ले, निश्चित पर लाब मिलता दिख रहा है, इंक्रिमेंट के लिए साल अच्छा रहेगा, जुलाई का मेना बैतर होता दिख रहा है, शनी दियो को उपासना करें, और शनी व मंदित काफी हद तक सफलता मिलेगी, नया ओदा मिलेगा, यहापे आप पावरफुल पोजिशन होगे, ओफिस का महौल अच्छा होगा, बॉसस आपकी सुनेंगे, आपके साथ आम सम्बंद भी उनके अच्छे रहेंगे, आप हर आदमी का ओफिस में वरोसा जीतने में काम अच्छा प्रमोशन मिलने के संगेत हैं, उसी के साथ विदेश यात्रा के योग बनते हुए इस साल तिक रहें, नौकवी से संबंद देते हैं, क्या करना है, एक पीतल का छला धारण कर लेना है, बहुत लाग देगा धनूरा शिवालो, पिछले साल के तुलना में ये साल थोड़ा बैतर होता दिख रहा है, निश्चित तोर पर देवगूरु ब्रैसपती के स्थिती लगन में और दूसरे घर में खास तोर से शनी देव की स्थिती बैतर रहेगी, शनी धीरे-धीरे धन देंगे, धीरे-धी ज़्यादा करनी पड़ेगी, लेकिन उसका खास तोर से जो रिवार्ड है, वो साल के आखरी पे मिलता दिखता है, अच्छे प्रमोशन होंगे, इंक्रिमेंट अच्छा होगा, लेकिन साल का आखरी तक इंतजार करना होगा धनूर राशिवालों को, सूर देव की उपासना हो जाएगा, ऑफिस में काम करने वालों का भी सायोग मिलेगा, और खास तोर से हायर अथर्टी आपको सायोग देती हुई दिख रही है, सिर आपको किसी भी बात विवात से बचना है ऑफिस में, और नमबर दो के काम में बिलकुल इंवाल नहीं हो रहा है, क्योंकि शनी द कुम्रा शिवालों के लिए एवरेस साल है ये, खास तोर से बारवे घर में शनी देव की इस्थिति नौकरी को थोड़ा प्रभावित करेगी, नौकरी में परवर्तन होंगे, और खास तोर से आपकी आशा नूरूप ट्रांसफर नहीं होगा, और हो सकता है, जहां आप चा काम में मन और काम में फोकस कम हो सकता है, इसलिए स्वास का भी ध्यान दें, और घरेलू इस्थितियां भी कही ना कही थोड़ा सा दिक्कत दे सकती है, इसलिए बिल्कुल लापरवाही ना परते हैं, और खास तोर से नौकरी में लापरवाही आपको भारी पर सकती है इस सा तो थोड़ा सा ध्यान दीजेगा, शिव चालीसा का पाट सोमबार के दिन लापकारी पहेंगा, मीन राशी वालों के लिए नौकरी वेफसा एक लिए साल 2020 बहुत अच्छा है, नौकरी में सुप समाचार मिलेंगे, बैतर नौकरी के औसर मिलेंगे, तरक्की प्रमोशन की संकेत है, मन प्रसंद रहेगा, आर्थिक लाप के भी मिलने के संकेत है, विदेश यात्रा इस साल खुब करेंगे, उससे संबंदित लाप भी मिलेगा, जीवन में खास और से ये साल नौकरी के लिया से बहुत अच्छा रहेगा, आपका डॉमिनस रहेगा, जीवन बहुत कुण रहेगा, और नौकरी वेवसाय में नए नए आयाम गड़ेंगे 2020 में, क्या करना है महाव पाए, रवी वार के दिन बारा बार गायती मन का पार जरूर कर लिजेगा, हो पाए तो रोज सुबह साम कर लिजे, बहुत लाप करना है, तो ये था नौकरी वेवसाय का साल 2020 का राश्वी वार, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, औरों तक जरूर पहुचाईए, आज कलिए फिराल प्रदीपट का बहुत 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 दैंक्यों